Hello everyone, tasty food and lifestyle with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं उत्कर्षा और आज मैं आपके लिए मालपुए की रेसिपी लेकर के आई हूं। इसमें ना मैंने शुगर यूज़ किया है, ना जैगरी यूज़ किया है और ना ही हनी यूज़ किया है। तो फिर आखिर ये बनी कैसे है, तो इससे जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। इसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो अभी के अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो पास में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि उससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी। और मेरे चैनल पे रेसिपीज़ के साथ साथ ही साथ vlog and much more lifestyle videos देखने को मिलेंगी। तो देर किस बात की, अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है डेट्स, चार से पाँच डेट्स यानी खजूर ले लें। अगर उसमें अगर वो सीडलेस है तब तो ठीक है, अगर सीड वाली हो तो सीड निकाल दें। उसके बाद हाफ कप यहाँ पर गुनगुने दूध हम ले लेंगे और इसे भिगो करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे के बाद उसका हम फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने लिया है हाफ कप मैदा, आप इसकी जगह पे आटा भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून सूजी लिया है और इसे अब हम मिक्स कर लेंगे। अब जो खजूर और दूध से जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसे हम इसमें ऐड करेंगे और बैटर तैयार करेंगे। तो थोड़ी थोड़ी करके इसमें ऐड करेंगे और इसके से बैटर तैयार कर लेंगे मालपुए बनाने के लिए। और अगर ये कम पड़ जाए अगर तो आप ऊपर से फिर दूध यूज़ कर सकते हैं। तो स्मूथ बैटर हम इसे तैयार कर लेंगे। मेरे चैनल पे sugar free gulab jamun की भी वीडियो अपलोड की हुई है, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उसे आप देख सकते हैं। वो भी बिल्कुल शुगर फ्री से बनी हुई है। अब ये देखिए, ये बैटर हमारी रेडी है, तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो अब इसे हम चार घंटे के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे। ढक करके चार घंटे के लिए हम छोड़ देते हैं। चार घंटे हो गए हैं और ये बैटर हमारी बिल्कुल अब अच्छे से रेडी हो गई है। इसे एक बार हम मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है गरी, हम जिसे बोलते हैं कोकोनट जो होते हैं ना, ड्राई कोकोनट, वो किशमिश और सौंफ, इन सभी को बारीक काट लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। सौंफ को चाहे तो आप, अगर आपको ऐसे नहीं पसंद है तो सौंफ के आप पाउडर बना करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये बैटर हमारी रेडी है। यहाँ पर मैंने बनाना यूज़ नहीं किया है, आप चाहें तो वन बनाना को अच्छे से मैश करके इस बैटर में मिक्स कर सकते हैं। तो अब ये देखिए, हमने यहाँ पर घी को गर्म कर लिया है। आप चाहें तो इसे ऑयल में भी बना सकते हैं, हमें डीप फ्राई नहीं करनी है तो इसलिए मैंने कम ही यूज़ किया है। तो घी ले लेंगे या फिर आप ऑयल ले लें। इसे मीडियम गर्म करेंगे और उसके बाद इसमें हम बैटर डाल देते हैं इस तरीके से।
तो आप एक बार में एक या फिर जैसे कढ़ाई जितनी बड़ी हो उसके अकॉर्डिंग आप मालपुए बना सकते हैं। तो ये यहाँ पर हमें मीडियम गर्म तेल या फिर घी जो भी आप यूज़ करें मीडियम गर्म होनी चाहिए। और उसके बाद इसे हम फ्राई कर लेंगे दोनों साइड गोल्डन ब्राउन कलर आने तक लो टू मीडियम फ्लेम पे। और अच्छे से जब ये दोनों साइड से कलर आ जाए तो हम इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर मैंने चाशनी यूज़ नहीं किया है, आप चाहें तो Sugar Free जो आती है ना उसका यूज़ करके आप चाशनी बना करके भी इसमें एंजॉय कर सकते हैं। तो ये मालपुए हमारी बनकर बिल्कुल रेडी है। ऊपर से मैंने इस पर पिस्ते से गार्निश कर लिया है। चाशनी वाली मालपुए की वीडियो भी मेरे चैनल पे आप अपलोड की हुई है, आप देख सकते हैं। उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.